पापा जी इस बार तो धान पड़ी अच्छी होई है धान तो अच्छी होनी थी पुतर इस बार खेतों में रूटो मैक्स गोल्ड जो डाला है रूटो मैक्स गोल्ड एक हुन्द है पापा जी रूटो मैक्स कोल्ड किसानों के लिए एक नया उत्पाद है जिसने खेती की तस्वेर ही वदल दी है रूटो मैक्स ने किसानों को एक नहीं दिशादी है और उनमें एक विश्वास पाइदा किया है कि उनकी फसलों की पैदावार जादा होगी और गुर्वत्ता भी सुत्रेगी लेकिन रूटो मैक्स गोल्ड है क्या? रूटो मैक्स एक अलुपमखाद है जो पौधों के लिए एक पूरत का काम करती है रूटो मैक्स गोल्ड समुद्री शैवाल का निस्तारित अंश है इसके अलावा इसको स्थूलव सूक्ष्म पोशक तक्तों से फौर्डिफाई किया गया है जो फसलों के विकास और उत्पादन में कारगर सावित होता है और हो रहा है इसकी उत्पादन तक्मीक हॉलेंड के लेंटीज कमपनी के सहजोग से विक्षित की गई है और भरतिय क्रिशी अनुसंधान संस्थान द्वारा प्रमानित किया गया है दुरलप समुदरी घास से बने रूटो मैक्स में विटमिन्स, एमिनो एसिड्स, एलजिनेट्स और नैचुरल हर्मोस जैसे तत्व शामिल होते हैं रूटो मैक्स के उदबादन के लिए समुदरी घास को निकालने के लिए अत्याधूनिक टेकनलोजी का इस्तेमाल किया जाता है रूटो मैक्स कोल्ड में प्रयोक्त समुदरी शैवाल का निस्तारण खास फर्मेंटेशन की तकनी की द्वारा किया जाता है जो की अन्य विडियों जैसे हाई टेंपरेचर या क्यामिकल के प्रयोग से कहीं अधिक कारगर है क्योंकि इसमें शैवाल की गुर्वत्ता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता वास्तों में रूटो मैक्स कोल्ड में एहम और सोक्ष मतत्तों का शांदार संतुलन होता है को सुधारता है जिससे इसकी पाने सोकने की छमता बढ़ती है यहीं नहीं मिट्टी खाद में उपलब्ध पोशक तत्तों को भी अधिक रहन करती है इससे हवा का संचार भी सुधरता है जड़ों के विकास के लिए जरूरी आधारबुद पोश्टिक तत्त्व और आवशक ग्रोध हॉमोन्स भी उपलब्ध कराता है यहीं वज़े है कि रूटो मैक्स गोल्ड की विश्वसनियता के चलते आज इसका इस्तेमाल हर तरह की खेती में किया जाता है रूटो मैक्स गोल्ड क्या है? कैसे बनता है? ये तो हमने जान लिया लेकिन किसान ये भी जाना चाहते हैं कि आखिर रूटो मैक्स का फैदा क्या है वी इसका इस्तेमाल अपने फसलों के लिए क्यों करें कहते हैं सही बुनियाद से ही मजबूत इमारत बनती है रूटो मैक्स कोल्ड पौधे की शुरुवाती अवस्था में कीव्द विकास के लिए संतुलित पोशन प्रदान करता है इसमें जरूरी हॉर्मोन्स उपलब्ध है जिससे नाकेवल उत्पादन अपित उत्पाद की गुरुवत्ता में भी आशातीत व्रिद्ध देखी गई है लाप्रद खेती के लिए ये बहुत जरूरी है कि पौधों की रोग प्रतिरोधक शमता यानी रोगों से लड़ने की शमता मजबूत हो रूटो मैक्स में सुक्ष्म तत्वों की उपलगता पौधों की रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाने का काम करती है रूटो मैक्स गोल्ड की कुछ और खासियतें भी हैं जो किसानों के लिए फैतेमंद हैं रूटो मैक्स गोल्ड समुद्रि घास पर आधारित है लिहाजा ये पर्यावरण वह भूमिक में जहरेले प्रदार्ट नहीं छोड़ता मित्ती की पोशक तत्रों को ग्रहन करने की छमता पढ़ने के कारण खेती में रासायनिक खाद की दी कम आवशकता होती है रूटो मैक्स का इस्तेमाल सभी फसलों पर किया जा सकता है जैसे धान फसले धान, गेहूं, जो, मक्का, इत्यादी, दलहनी फसले, अरहन, चना, मूँ, इत्यादी, सबजियां, तिलहनी फसले, सरसूं, मुंफली, स्वयाबी, इत्यादी रूटो मैक्स कोल्ड का इस्तेमाल आम, अमरूद, लीची और केले जैसे फलों में अत्यंत लाप परत है पुश्व फसलों जैसे गेंदा, गुलाब, चैमिल, ग्लैडियोली इत्यादी जैसे फूलों में लाप परत है चै, कॉफी के बागानों, तथा गन्ना और आलो जैसी नक्ती फसलों के लिए भी रूटो मैक्स का इस्तेमाल लाप परत है रूटो मैक्स गोल्ड का इस्तेमाल कैसे किया जाए? यानि किस तरह की फसल पर कितना रूटो मैक्स डाला जाए? किसानों के लिए ये सवाल भी एहम है रूटो मैक्स डालने का सबसे उत्तम तरीका है कि इसे खेत में भुभाई के समय अन्य खाद में मिलाकर प्रयोग करें इसे रेत या खाद में मिला कर खड़ी फसल में भी प्रयोग किया जा सकता है मैदानी फसलों के लिए प्रतियकड में 4-5 किलोग्राम रूटो मैक्स कोल्ड परियात है सब्जियों में प्रतियकड 8-10 किलोग्राम रूटो मैक्स कोल्ड परियात है फल व्रिक्षों में 50-100 ग्राम प्रती पेड रूटो मैक्स गोल्ड की आवशक्ता होगी जी पेड की उम्र पर भी निर्भर करता है गन्ने में प्रतियेकर 15 किलोग्राम रूटो मैक्स गोल्ड डाले फूलों के लिए 15 किलोग्राम प्रतियकर रूटो मैक्स की जरूरत होती है रूटो मैक्स गोल्ड को कैसे इस्तिमाल करना है ये तो आपने जान ही लिया और ये भी समझ लिया होगा कि किस तरह रूटो मैक्स किसानों के लिए एक वरदान साबित हो रहा है समझ गया पापा जी, रूटोमेक्स गोल्ड दा जबाब नहीं. यह तो समझ गया, अब आप भी समझ जाए, रूटोमेक्स गोल्ड भी अपनाईए. फसलों में डाले नई जान, धी इंडो गल्फ ग्रूप का रूटोमेक्स गोल्ड है, किसानों की शान.